students this is your science book in today class we will read the page number 82 of this chapter last class में हमने इसके last के जो भी pages है हमको read कर लिया है और states of matter को read किया है कि states कोन सी होती है और यह है these are solid liquid and gases हमने activities के थुरू गानत है कि solid liquid gases जो है अनको visible होते हैं कि नहीं होते हैं तो experiment के थुरू हमने उसको देखा था और next है हमारा कि space लेते हैं यह तो space में हमने glass का example लिया है तो उसमें देखा है कि stone को डाला है pebbles को तो भी space लेते हैं water भी space लेते हैं जब वो किसी मतलब वो जो भर जाता है तो उसके बात में वो बाहर यहां पर गिरता हुआ दिखाई दे रहा लेकिन जब तक वो खाली था तब तक वो उसमें उतना आया जितना जगा होती है उतना वो उसके अंदर आ गए water भी आ गया और pebbles भी आ गया इसी तरह से हमने यह gases का देखा कि जब तक वो सीधा glass डाला तब तक कोई भी water उसके अंदर नहीं गया जैसे किया एयर बबल के रूप में बाहर निकल गई और water अंदर चला गया ग्लास में ऐसे ही matter में weight होता है हमने रीट किया था तो solid में भी weight होता है liquid में भी होता है और air में gases में weight होता है हमने ballon के example से इसको जाना कि air में भी weight होता है और difference between solid liquid and gases को हमने देखा कि solid और solid का definite shape होता है उसमें कोई change नहीं आता है liquid का definite shape नहीं होता है वो जिस भी utensils या vessel में डालो वो उसी का shape ले लेती है तो in today class we will read gases have no definite shape gases का कोई shape नहीं होता है जैसे liquid का कोई shape नहीं होता है जैसे gases का कोई shape नहीं होता है यह उसी का shape ले लेते हैं जिसमें यह डाले जाते हैं जिसमें present होते हैं यह for example the air in a bottle takes the shape of the bottle bottle में होगा तो bottle का shape ले ले लेगा the air in a glass take the shape of glass जो glass में होगी तो उसका glass का shape ले लेगी the air in a room takes the shape of the room और room में होगा तो room का shape ले लेगी if you fill air into cycle tube अगर आप cycle की tube में air fill करते हैं, it takes the shape of cycle tube, cycle tube की shape ले लेगे, देखें, यहाँ पर बना हुआ है, air is a mixture of various gases, air में बहुत सारी gases होती है, और can you name the gases present in air, आप क्या बता सकते हैं कि air जो present होती है, कौन-कौन सी gases होती है, उसके अंदर, air is a mixture of gases like oxygen, nitrogen, carbon dioxide and various other gases, तो air जो है mixture है, यानि वो अकेल, air में बहुत सारी gases involved है, मतलब कि हम कहेंगे, उसके अंदर बहुत सारी gases होती है, oxygen भी होती है, nitrogen भी होती है, carbon dioxide और various other gases भी होती है, और इनका अपना अपना percentage होती है, कि कौन सी जादा है, कौन सी कम है, तो यहाँ पर हमने इस chapter में reach भी किया था, air के बारे में, gases flow faster than liquid, gases जो है, वो liquid से तेज़ fast flow करती है, take two balloons of equal size, हमें equal size के दो balloon लेने है, blow air into one of the balloon and ties it, neck, यानि neck मतलों कि उपर से उसको, उसमें बढने के बाद में, उसको उपर से बाद देना है, fill water in the second balloon up to the size of the first balloon, और दूसरा जो balloon है, उसे भी आपको, जो पहला आपने balloon फुलाया था, उसी के size में उसको water भर देना है, जो दूसरा balloon है, and the neck and its neck also, और उसका भी neck जो है, अपने बंद कर देना है, यानि उपर से उसको भी बंद कर देना है, see that both of balloon are of same size, दोनों same size में दिखाई देंगे, now loosen their neck at the same time, और फिर उनका जो neck है, यानि उपर से उसको खोल देना है, same time मतलब एकी समय में दोनों को खोल देना है, note which balloon become empty first, और आपने note करना है कि कौन सा balloon बहुत तेजी से खाली होता है, you will, empty means होता है, खाली हो जाना, you will find that the balloon filled with air becomes empty, आपको पता लगेगा कि कैके जो air से भरा हुआ balloon था, वो जल्दी खाली हो गया, यानि सबसे पहले खाली हुआ, and the balloon filled with water becomes empty later, और जो जिसमें पानी भरा हुआ था, वो थोड़ा देर से खाली हुआ, this is because the air rushes out of the balloon faster than water, यानि ये इसलिए हुआ कि air जो है वो बहुत जल्दी fast flow हो जाती है, water की अपिक्षा जो है, यानि water धीरे flow होता है और air जो है, वो fast flow होती है, all gases flow faster than liquids, सबी gases जो है, वो liquid से fast, मतलब कि तेज flow होती है, gases can expand, gases can expand, यानि यहाँ पर हम रीट करेंगे कि gas बहुत जल्दी तेजी से फैलती है, बट some pieces of paper in one corner of our room, आपको एक कुछ paper की टुकड़े अपने room के corner में रखने है, नहीं, burn, burn करना है, यानि चलाना है, you can see the smoke coming out, आप देखोगे कि उसमें से धुआ निकलेगा, you can also smell the smoke, तुम उस smoke को सूंग भी सकते हो, now go to the other room, दूसरे room में जाए, you can smell the smoke, though you have not burned the paper in this room, तुमें वहाँ पर भी उस paper का धुआ, धुआ की smell आएगी, लेकिन उस room में आपने paper burn नहीं किया है, this is because the smoke flow and can expand to fill the available space, बिले कि smoke जो है, वो flow करता है, और जहाँ पर भी उसे space मिलता है, वहाँ पर फैल जाता है, if the gases cylinder is left open in the kitchen, अगर gas का cylinder जो है, वो खुला छोड़ दे, kitchen में, you can smell the gases all over, तुमें सभी जगा पर, gas की smell आएगी, why, क्यों, this is because the gas from the cylinder has expand, बिले कि वो फैल रही है, gas, cylinder की, and fill the entire space, और जितना भी space है, उसमें जा करके भर रही है, बिले कि उसमें, जितनी भी space वहाँ पर, जहाँ पर मिल रहा है, वहाँ पर वो, क्या कहते हैं, अपना space बना लेती है, if somebody use perfume in one corner of the room, यदि कोई एक किसी कमरे में perfume use करता है, you can smell it in the other corner, तुम्हें दूसरे corner में भी उसकी smell का पता चलेगा, all gases expand and fill the entire space of the containers or the rooms, all gases, मतलब कि जितनी भी gases है, वो expand हो जाती है, फैल जाती है, और entire space, मतलब कि जो जहाँ भी खाली जगा मिलती है, वहाँ पर भर जाती है, of the container, या तो container की बात करें, या room चाहें जिसमें भी होगा, वो खाली जगा में जाकर के, वो अपने, अपना स्थान ले लेती है, liquid do not expand, liquid expand नहीं होता है, activity 3 में यहाँ पर बताया गया है, आपको take two glasses of different size, आपको different size के दो glass लेने है, one big and one small, एक छोटा और एक बड़ा, fill the smaller glass, smaller glass को fill करना है, with water, पानी से, now pour the water into the bigger glass, आपको bigger glass में भी आपको पानी डालना है, does the water fill the bigger glass completely, क्या वो, जो बड़ा glass है, वो completely fill हो गया, no, the bigger glass remains partly empty, यानि कुछ खाली रह जाएगा, it does not get completely filled, with water as liquid do not expand, यह मतलब completely filled नहीं हुआ, क्योंकि liquid, expand नहीं करता है, ठीक है, तो, जब आप छोटे किसी बरतन में, आपने यहाँ पर example के थूरू, बताया गया है, कि छोटे में डाला सबसे पहले, फिर उसी water को आप बड़े में डाल रहे हो, तो, वो उतने ही रहेगा, जितना glass में डाला है पहले, ठीक है, उससे जादा नहीं हो जाएगा, बड़े glass में ऐसा नहीं होगा, कि वो फैल जाएगा, उपर तक भर जाएगा, जितना है, उतना ही रहेगा, इसलिए, liquid जो है, expand नहीं करता है, gases expand करती है, इस activity shows that, liquid do not expand, और their quantity does not increase, according to the size of vessel, जो liquid है, increase होता है, बर्तन के हिसाब से, वो जितना होता है, उतना ही रहता है, अगिवन, quantity of liquid always takes up the same amount of space, और जितनी quantity होती है, liquid की, वो हमेशा same ही रहती है, उतना ही, जितना उसमे, space में होती है, जितना मतलब को स्थान गेरती है, उतनी ही रहती है, उससे ज़्यादा नहीं होती है, आगे आपका revision point है, all materials surrounding us are term as matter, जितने भी materials हैं, वो हमारी चार तरफ हैं, उसको हम matter कहते हैं, matter is substance that has mass, mass में होता है weight, and occupy space, और जितनी भी matter है, वो उनमें weight होता है, भार होता है, और space जगा लेते हैं, there are three states of matter, three states of matter होते हैं, solid, liquid, and gases, we can see solid and liquid, but not gases, हम solid और liquid को देख सकते हैं, gases को नहीं देख सकते हैं, हम feel करते हैं, जैसे कि air को feel करते हैं, we can feel solid, liquid and gases, हम solid and liquid gases तीनों को feel कर सकते हैं, solid have a definite shape, solid की अपरिये एक definite shape होती है, ठीक्या बचो, तो आपने इस chapter को अच्छे से read करना है, और revise भी करना है अच्छे से, okay, thank you.